जदों के दाखने क ça कुछुकर plantsa और यह किछन के बनाने को यरे बोर कट ने खोलिए कावले चनले किछन hg नेकी, अम एक रिसापना उसमय कहात। यह जो रसिपी एक आपको खाने में खुछाने में तो सभी को मज़ा आता, लेकिन बहुत मज़ाने वाला है और यह बहुत ही टेस्टी बनता है, बहुत ही लजीज बनता है, तो स्टार्ट करते है रेसिपी, यह धाई कर्ची मैंने रिफाइंड ओयल लिया है, और इसको आप चाहे तो बटर में भी बना सकते हैं, चाहे तो सरसो ओयल में भी बना सकते हैं, तो धाई चमच हमने ओयल दि और ये 5 चोटी लाइची है ये स्टार फूल है और 5-6 दालचीनी है और दो तेज पत्ते हैं हमारा उधर गरम हो गया है तो अभी सारे हम जो गरम मसाले हैं इसे डाल देंगे और इसको थोड़ा सा तलने देंगे पूरने देंगे और इसकी जो खुश्बू होती है ये पूरे बहुत ऐसा लगता है जो चिकन खाने वाला भी नहीं होता है न वह भी लगता है कि हां क्या बन रहा है इसके घर में तो बहुत ही अच्छी घुश्बू आती है तो आप जुरू ट्राइक करें से तो ये हमारा जो सारे मसाले हैं वह भून करें हैं इस तरह से भून लेंगे हम अपने मसाले और इस चिकन को मैं ये 1 किलो चिकन यूज कर रही हूँ तो इसमें जो है स्च मेडियम साइज के मैंने उनियन अमक यह नहीना में प्याज यूज किए कि एससे स्लाइज में और इसको ऐसे ही भूनने देंगे दलने देंगे स्वादनुसर अभी ही नमक डाल स्वाद अनुसा नमक डालते ना है ताकि हमारा जो प्याज है जल्दी भून जाए जल्दी ब्राउन हो जाए फ्राय हो जाए और यह मैंने चार टमाटर लिये हैं और यह पांच से छे काजू लिये हैं इसमें अब बिंज देना इसको ग्राइंड कर देना पेस्ट बना लेना टमाटर की प्योरी बन जाएंगी यह दो कली दो फूल हमारे लैसून के हैं और दो इंच टुकड़ा हमारा अद्रक का है यह पांच से छे चमर्च हमें भरके अद्रक लसन का पेस्ट तयार करना है और इधर हमारे प्याज भी फ्राय हो गये हैं लाल हो गये हैं यह देखे इस तरह से बिल्कुल अच्छे से फ्राय हो गये हैं इतना ही फ्राय करना है इतना ही लाल करना है इससे जादा करेंगे तो जल जाएंगे और यह मेरा एक किलो चिकन है अब इसको हमने इसमें तलना है इन खड़े गरम मसालों में और प्याज में इसे रोस्ट होने देना है तो अब भी हमने हमने देना हम में देना time वह यह अंने है कहStud video ते 아ज अले हम देंगे तलने देंगे 5 fembs कि तेज जैसपे तेज आज फैज में पorousपे हॉई होने कि दीजिए पास दस बेनट कि और एक चैन्ज हो जाएगा आивать कि तरह से अच्छछ वर्ट आڑना है हमने इसका कसे न उचनी तरह है चैनल का हमारे अपने आपकी आप मतलब पता लग जाता है किसका कलर चेंज हो गया है तो आप उस टाइम पे आपको पता लग जाएगा पांसे दस मिनिट भी या तो आप भून लीजे से इस तरह से कि लेकिन चलाते रही है और यह पांसे छे चम्मस हमने अधरक लसं का जो पेष्ट तयार किया था वो अब अब dal देना है और इसके बार भी हमें 5 मिन्ट अच्छे से फ्राय होने देных अध्र ख्लस्थन का जो पेस्ट डाला है जिन्जर गाली का पेस्ट डाला अब उपलब इसको पाँच मिन्ट अभी फिर से फ्राय करेंगे उस तरह से भूनेंगे क्योंकि जो हमारा अद्रकलस्तन का पेस्ट है वो भी भून जाए और साथ साथ हमारा चिकन भी भून रहा है उसमें और उसमें अच्छे से टेस्ट आ रहा है गरम मसालों का प्याच का और अपना अद्रकलस्तन का पेस्ट का ये चार हमने खड़े मिर्ची डाली है साबुत मिर्ची डाली क्योंकि खड़े गरम असाले हैं तो हमने मिर्ची भी खड़ी ही डाली है साबुत ही डाली है ये दो चमच में अपना खसकस डाल रही हूँ अगर आपके पास नहीं है तो आप स्किप कर दीजिए कोई इतना इंपोर्टन नहीं है लेकिन टेस्ट अच्छा हाता अगर आपके पास हो तो आप डाल दीजिए अदर्माइस स्किप कर दीजिए ये देखे इस तरह से तो पांच मिनिट हो गए हैं सारे मसाले डाल के अब या दी चमच मैंने हल्दी डाल दी है बिल्कुल आप ट्राइ करिए इस रसिपी की और कमेंट सेक्षन में जरूर बताएगी किस तरह से बना है आपका जो संडे हैं बहुत लजीज होने वाला है बहुत स्पेशल होने वाला है और ये जो टामाटर की प्योरी है चाहर टामाटर हमने ग्राइंड किये थे और 5-6 काजू ग्राइंड किये थे तो हमने प्योरी बना ली थी अब मैंने डाल दिया है और इसके बाद अब 10 मिनिट और इसको चिकन को भूनने देना है मीडियम फ्लेम पे इसे भूनने दीजिए ओल बहुता रहा है और अब तक हमने कुछ भी पानी आइड नहीं किया है यह चिकन का ही पानी है और जो टामाटर अफ़ी हमने ढाला है इसी इसी में यह फ्राय होता है यह देखें, हमें बिल्कुल भी gravy बढ़ाने की जुरूरत नहीं है, पानी आड़ करने की जुरूरत नहीं है, इसलिए यह चिकन बहुत टेस्टी बनता है, क्योंकि इसमें हमें पानी की जुरूरत पढ़ती ही नहीं है, यह देखें, इस तरह से, कलर भी कितना अच्छा आया ह और दिखने में भी कितना टेस्टी लग रहा है, और इस टाइम पर बहुत ही अच्छी खुश्बू आती है, सच में बना रही थी, मेरे मूं में पानी आ रहा था, यह 100 ग्राम हमने दही डालिये, और इसके बाद 20 मिट और पकाएंगे, सिम पे पकाईए, कम गैस पे, मतलब भी फ्राय होगी, और ओयल सेपरेट हो जाएगा, यह देखे, और आपको पानी डालने के इसमें ग्रेवी बढ़ाने के बिलकुल भी आशकता नहीं है, तो यह ऐसे ही दही टामाटर की जो ग्रेवी है, और जो चिकन का पानी छूटता है, उसी में चिकन बनके रैडी होता ह और इसी लिए चिकन वह टेस्टी बनता है, अब यह मैं गरम मसाला डाल रही हूं लास्ट में, यह दो चमस में भरके गरम मसाला डाला है, क्योंकि आल्मोस्ट चिकन पक गया है, लास्ट में डालना है गरम मसाला, क्योंकि आल्मोस्ट हमारा जो चिकन है वह पक गया है, बस एक सो मतलब दो तीन मिनिट और हमें पकाना है से यह देखिए तो हमारा चिकन अल्रेडी पग गया है और मुस्ट पग गया है तो इस तरह से टेस्ट टेस्टी चिकन दिखेगा हमारा अब इसमें कुछ पुधीने के पत्ते और हरा धनिया कोट में डालना है और फिर दो से तीन मिन्ट और पकाना है इसको अच्छे से चला देंगे मिक्स कर देंगे यह देखिए कितना टेस्टी सा दिख रहा है इतना ही मजेका बनता है यह चिकन और आपको सच में बनाने में भी बहुत मज़ाएगा क्योंकि जादा बिल्कुल भी कुछ जंजट नहीं है कोई इसमें इतना हैडिक वाला यह दिमाग लगाने वाला काम नहीं है और नहीं कुछ एक्स्ट्रा मसाले है तो बिल्कुल में भी बहुत टेस्टी लगता है कि यह देखिए आ रहा है ना मूं में पानी कल में बनारी तो मुझे भी आसे ही लग रहा था कि वाव कि यह देखिए इस तरह से आप चलाइए और इस तरह से बनके आपका चिकन रैडी हो जाएगा तो यह हमारा चिकन बन गया है तो गाइस आपको मेरी रैसिपी पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब करें शेयर करें लाइक करें और हमेशा ओल संडे मैं कोशिश करूंगी चिकन और पनीर की रैसिपी लाने की तो इसी तरह से आप मुझे सपोर्ट